इस वीडियो में हम लोग क्लास नाइन के फिजिक्स का chapter number three laws of motion के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं, जिसका टाइटल है Dropping Eggs. आपने देखा होगा कि जब अंडे को किसी कंक्रीट के सरफेस पर गिराया जाता है तो वो आसानी से टूट जाता है, लेकिन अगर उसे किसी सॉफ्ट सरफेस पर गिराया जाता है तो वो नहीं टूटता है। इसके पीछे Science का कौन सा कॉन्सेप्ट, कौन सा लॉजिक काम करता है, उसी के बारे में इस वीडियो में हमें डिस्कस करना है। मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं DAV GURU. चलिए जल्दी से क्लास को शुरू करते हैं। मेन टॉपिक पर आने से पहले हमें दो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझने होंगे। पहला है मोमेंटम और दूसरा है Newton second law of motion. सबसे पहले देखते हैं कि मोमेंटम क्या होता है। It is determined by the product of object's mass and velocity. जब भी कोई ऑब्जेक्ट मोशन में होता है तो उसका कुछ ना कुछ वेलोसिटी होता है और उसका मास तो होता ही है। अगर हम लोग मास और वेलोसिटी को मल्टीप्लाई कर दें, उसका प्रोडक्ट निकाल दें, तो हमें उस ऑब्जेक्ट का मोमेंटम मिल जाएगा। मोमेंटम को पी से डिनोट करते हैं and P is equal to m into V। अगर मोमेंटम के यूनिट की बात करें तो वो इसके एक्सप्रेशन से ही पता चल जाएगा। मास का यूनिट होता है केजी और वेलोसिटी का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड, इसीलिए मोमेंटम का यूनिट हो जाएगा केजी मीटर पर सेकेंड। इसका एक और यूनिट होता है न्यूटन सेकेंड, जो कि इसी यूनिट से डिराइव किया जा सकता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो हमें समझना है, वो है चेंज इन मोमेंटम। अब चेंज इन मोमेंटम क्या होता है? मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट v velocity से आगे बढ़ रही है। अब आगे जाने के बाद किसी कारण से इसका वेलोसिटी बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। मान लेते हैं शुरू में इसका वेलोसिटी v1 था तो इसका मोमेंटम रहा होगा mv1, क्योंकि मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी होता है। और बाद में जाकर इसका वेलोसिटी v2 हो गया तो इसका मोमेंटम भी बदल गया होगा, मोमेंटम हो गया होगा mv2। अब अगर हमें बोला जाए चेंज इन मोमेंटम निकाल कर बताइए, तो हमें देखना पड़ेगा कि कितना बदला मोमेंटम। इसके लिए हमें फाइनल मोमेंटम में से इनिशियल मोमेंटम को सब्ट्रैक्ट कर देना पड़ेगा। बस वही चीज़ यहाँ पर किया गया है, m v two minus m v one, m v two minus m v one, और इसी चेंज इन मोमेंटम को डेल्टा पी से डिनोट किया जाता है। अब हमें न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ मोशन को समझना है, जो कि चेंज ऑफ मोमेंटम से ही रिलेटेड है। मान लेते हैं एक बॉल है जिसका मास m है और ये v velocity से आगे की तरफ बढ़ रही है, तो इसका कुछ ना कुछ मोमेंटम भी जरूर होगा, क्योंकि मोमेंटम इक्वल टू होता है मास इंटू वेलोसिटी और इसके पास दोनों है। अगर हमें इसके मोमेंटम को बदलना है तो हमें इसके वेलोसिटी को बदलना पड़ेगा, क्योंकि मास को तो चेंज हम लोग नहीं कर सकते हैं, और इसके वेलोसिटी को बदलने के लिए हमें फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, तभी इसका मोमेंटम बढ़ेगा या घटेगा। न्यूटन का सेकेंड लॉ ऑफ मोशन इसी चेंज इन मोमेंटम और फोर्स के बीच में रिलेशन बताता है। The force required to change the momentum of an object, एक ऑब्जेक्ट के मोमेंटम को चेंज करने के लिए जिस फोर्स की जरूरत पड़ेगी, is directly proportional to how much the momentum changes. जितना ज़्यादा मोमेंटम में चेंज लाना है उतना ही ज़्यादा फोर्स का जरूरत पड़ेगा। दोनों एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इसीलिए हम लोग लिख सकते हैं net force is directly proportional to change in momentum. और दूसरा है कि force is inversely proportional to the time it takes to change it. अगर इसके मोमेंटम को बदलने में लगने वाला समय डेल्टा टी है तो फोर्स इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। Net force is inversely proportional to delta T. अगर हमें तुरंत से इसके मोमेंटम को चेंज कर देना है तो समय बहुत कम लगेगा और उस केस में हमें ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा। यही हुआ इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब। और अगर हमें धीरे से आराम आराम से इसके मोमेंटम को चेंज करना है तो समय ज़्यादा लगेगा और उसके लिए हमें कम फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा। अगर हम इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन कर दे और वेरिएबल कांस्टेंट डाल दे तो हमें ये इक्वेशन मिलता है, net force is equal to change in momentum divided by time. इसी इक्वेशन से हमें रीजन पता चलेगा कि अंडे को कंक्रीट के सरफेस पर गिराने से क्यों टूट जाता है और तकिए पर गिराने से क्यों नहीं टूटता है। मान लेते हैं हमारे पास दो अंडे हैं, दोनों को हमें सेम हाइट पर ले जाना है और एक को गिराना है कंक्रीट फ्लोर पर और दूसरे को गिराना है तकिए पर। अगर दोनों अंडों का मास m है और ये v velocity से नीचे गिर रहा है तो दोनों का मोमेंटम mv हो जाएगा। इसका भी मोमेंटम mv हो जाएगा इनिशियल मोमेंटम, और इसका भी इनिशियल मोमेंटम mv हो जाएगा। लेकिन नीचे पहुंचने के बाद इसका वेलोसिटी जीरो हो जाएगा और वेलोसिटी जीरो होने से मोमेंटम भी जीरो हो जाएगा, p इक्वल टू जीरो और इधर भी p इक्वल टू जीरो। हम देख सकते हैं कि यहाँ पर मोमेंटम में जितना चेंज हो रहा है उतना ही यहाँ पर भी चेंज हो रहा है, लेकिन यहाँ पर अंडा टूट जाएगा और यहाँ पर नहीं टूटेगा। इसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न हमें यहाँ पर दिया गया है, इसको ध्यान से समझिएगा। न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से हमें एक इक्वेशन मिला था, net force is equal to delta P by delta T. अगर इस इक्वेशन को थोड़ा सा रीअरेंज कर दें तो हमें मिलेगा delta P equal to net force into delta T. बस वही इक्वेशन यहाँ पर लिखा गया है। जब हम लोग अंडे को कंक्रीट के फ्लोर पर गिराते हैं तो ये टूट जाता है। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि अंडे पर एक बहुत बड़ा फोर्स लगता है बहुत कम समय के लिए। जब अंडा कंक्रीट के फ्लोर पर गिरता है तो इसका मोमेंटम इंस्टेंटली चेंज हो जाता है, बहुत कम समय लगता है इसका मोमेंटम बदलने में। और न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ मोशन में हम लोग पढ़े थे कि मोमेंटम को बदलने में जितना फोर्स लगता है और जितना समय लगता है वो दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इस केस में अंडे का मोमेंटम बदलने में बहुत कम समय लगा और उसी वजह से फोर्स बहुत ज़्यादा लग गया अंडे पे, जिस वजह से अंडा टूट गया। लेकिन जब अंडे को तकिए पर गिराया जाता है तो ये नहीं टूटता है। इसका रीज़न ये है कि अंडे पर कम फोर्स लगता है और उसके मोमेंटम को बदलने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। तकिए को टच करते ही अंडे का मोमेंटम ज़ीरो नहीं हो पाता है। पहले अंडा तकिया के सरफेस पर गिरता है, उसके बाद कुछ हद तक नीचे जाता है, तकिया को दबाता है, उसके बाद बाउंस बैक करता है, थोड़ा ऊपर आता है। इस बीच में बहुत लंबा समय लगता है और अंडे पर लगने वाला फोर्स कम हो जाता है। और न्यूटन के सेकेंड लॉ Of Motion से हमें पता है कि अगर मोमेंटम को बदलने में ज़्यादा समय लग रहा है तो फोर्स ऑटोमेटिकली कम लगेगा, क्योंकि फोर्स और मोमेंटम को बदलने में लगा समय एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। इन बातों को एक और तरीके से समझा जा सकता है। हम लोग शुरू में ही देखे थे कि डेल्टा पी यानी कि चेंज इन मोमेंटम दोनों केस के लिए सेम है। चाहे आप कंक्रीट के फ्लोर पर अंडे को गिरा रहे हैं या तकिए पर अंडे को गिरा रहे हैं, उनका चेंज इन मोमेंटम सेम था। अब जब दोनों केस में चेंज इन मोमेंटम सेम ही है और एक जगह कम समय लगता है मोमेंटम को बदलने में और एक जगह ज़्यादा समय लगता है, तो मोमेंटम को कंजर्व रखने के लिए यहाँ पर फोर्स को ज़्यादा होना पड़ेगा और यहाँ पर फोर्स को कम होना पड़ेगा। इस केस में फोर्स ज़्यादा होने के कारण ही अंडा टूट जाता है और इस केस में फोर्स कम होने के कारण ही अंडा टूटने से बच जाता है। न्यूटन के सेकेंड लॉ Of Motion को समझने के लिए हम लोग एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं। आपने मैच में देखा होगा, क्रिकेट मैच में, कि जब भी कोई खिलाड़ी बॉल को कैच करता है तो वो अपने हाथों को पीछे की तरफ खींचता है। अगर वो ऐसा नहीं करेगा, अपने हाथों को पीछे की तरफ नहीं खींचेगा, तो क्या हो सकता है? तो चलिए इसके पीछे के साइंस को भी समझ लेते हैं। जब बॉल बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही होती है तो इसके पास बहुत ज़्यादा मोमेंटम होता है और अगर खिलाड़ी इसको कैच करके यहीं पर रोक ले तो इसका मोमेंटम अचानक से ज़ीरो हो जाएगा। और न्यूटन के सेकेंड लॉ Of Motion से हमें पता है कि अगर मोमेंटम को बदलने में बहुत कम समय लगता है, डेल्टा टी का वैल्यू अगर बहुत कम होगा तो नेट फोर्स बहुत ज़्यादा हो जाएगा और फोर्स बहुत ज़्यादा होने के कारण खिलाड़ी के हाथों में चोट भी लग सकती है। इसी कारण से खिलाड़ी बॉल को कैच करने के बाद अपने हाथों को पीछे की तरफ खींचते हैं ताकि बॉल का मोमेंटम को बदलने के लिए थोड़ा समय मिल जाए। डेल्टा टी जितना ज़्यादा होगा, खिलाड़ी के हाथों पर लगने वाला नेट फोर्स उतना ही कम होगा। तो फाइनली हमने इस टॉपिक को कंप्लीट कर लिया। साइंस के और भी बहुत सारे वीडियोस आपको साइंस वाले PLAYLIST में मिल जाएंगे। PLAYLIST को ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।